Hello friends, welcome to Rkstudyplanet. इस वीडियो में हम लोग khan sir की 11000 प्लस वाली बुक से बायोलॉजी का अगला टॉपिक पढ़ेंगे, जो कि है blood circulation system से, यानी रुधिर परिसंचरण तंत्र से। इस वीडियो में हम लोग करीब 105 क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, देखने वाले हैं इसमें से कौन-कौन सा क्वेश्चन है, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन जो है RRB, ALP, NTPC, group D, यानी कि रेलवे का बहुत सारे एग्जाम में ये सब सारे क्वेश्चन जो है वो पूछे गए हैं। तो ये सब सारे क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इससे पहले का वीडियो में हम लोगों ने मानव पाचन तंत्र के बारे में पढ़ा था और उसमें करीब पच-, पचासी क्वेश्चन थे, ठीक है, यानी 85 क्वेश्चन थे। तो उम्मीद है उस वीडियो को आप लोगों ने देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो इस चैनल के प्लेलिस्ट पर जा कर के आपको वीडियो जो है बायोलॉजी का जितना भी वीडियो बना है बायोलॉजी का इस बुक से, उसका सारा बुक का आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पे कौन-कौन सा क्वेश्चन दिया गया है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है इस वीडियो का, सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्लाज्मा प्रोटीन रक्त के स्कंदन में, ठीक है, सहायता करता है या फिर निहित है। तो आ-, आंसर क्या हो जाएगा, फाइब्रिनोजेन, ठीक है। फाइब्रिनोजेन एक क्या होता है, प्रोटीन होगा जो रक्त में पाया जाता है और ये रक्त को थक्का बनाने में, ठीक है, और रक्त को जो है स्कंदन करने में सहायता करता है। ऑप्शन हो जाएगा 1 का सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक पारंपरिक रक्तचाप मापने वाले उपकरण जिसमें चिकित्सक को पारे की कॉलम में उतार चढ़ाव नजर आता है, हस्तचलित वायु पंप किससे जुड़ा रहता है? आंसर क्या हो जाएगा, मरकरी कॉलम से जुड़ा हुआ रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा रक्त समूह यूनिवर्सल यानी कि सार्वभौमिक दाता माना जाता है, यानी कि यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, यानी कि वह जो है सबको क्या कर सकता है, तो ब्लड दे सकता है अपना, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, ब्लड ग्रुप ओ वाले जो है वो सारे को ब्लड दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा एक रक्त समूह नहीं है? आंसर जो हैगा क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। कि कौन कौन सा रक्त समूह हो सकता है, तो ए बी, ए बी और ओ, ठीक है। चार ब्लड ग्रुप होते हैं, ए बी, ए बी और ओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला है क्वेश्चन नंबर 5 है। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 है कि निम्न वह विकल्प चुने जो संवहनी तंत्र के रूप में संदर्भ में सत्य नहीं है। मतलब सं-, संवहनी तंत्र के रूप में कौन सा यहाँ पे सत्य नहीं है। आंसर पहला देखिए क्या लिखा हुआ है कि रक्त, लाल रक्त संवहनी संयोजी ऊतक है, सही है, ठीक है। अगला देखते हैं कि मानव आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स या रेड ब्लड कार्पस्कल्स का जीवन काल 115 से 120 दिन का होता है, ये भी सही है, ठीक है। ऑप्शन ए भी सही है, बी भी सही है और सी देखते हैं तो एक वयस्क मनुष्य में शरीर का मात्रा का लगभग जो है 6.8 लीटर ब्लड होता है, तो ये भी सही है, ठीक है। बाकी ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा कि क्या हो जाएगा कि यह शरीर का वजन का लगभग 1.7 से 1.8 परसेंट होता है, ये गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स बोला जा रहा है कि परिसंचरण, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, परिसंचरण तंत्र के बारे में निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है। तो देखते हैं सबसे पहले क्या दिया गया है। पहला दिया गया है परिसंचरण तंत्र मनुष्य के कुल भार का सात दशमलव आठ प्रतिशत होता है, ठीक है, सही है। लाल रुधिर कणिकाओं का आयु जो है 120 दिन अधिकतर माना जाता है कि 120 दिन का होता है, तो यहाँ पे लिखा गया है 115 से 120 दिन का होता है, तो ये भी सही है। ऑप्शन सी है एक वयस्क मनुष्य के शरीर में रक्त का मात्रा 6.8 लीटर होता है, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी गलत हो जाएगा कि केवल रक्त ही श्वेत प्रवाही संयोजी ऊतक है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, समान रक्त क्या है, समान मानव रक्त क्या है, तो आंसर हो जाएगा थोड़ा क्षारीय होता है, यही सही है, ठीक है। मन क्वेश्चन नंबर सेवन है समान रक्त है, आंसर हो जाएगा थोड़ा क्षारीय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एट, एक स्वस्थ व्यक्ति का रक्तदाब होता है, आंसर हो जाएगा 120 बटा अस्सी, ठीक है, अधिकतम 120 होता है और न्यूनतम कितना होता है 80। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो रक्त का कौन सा घटक भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के कचरे का परिवहन करता है, आंसर हो जाएगा रक्त प्लेटलेट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन कि मानव शरीर का पीएच मान कितना होता है, आंसर कितना हो जाएगा सेवन से लेकर के सेवन पॉइंट एट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन नंबर, रक्त का कौन सा घटक ऑक्सीजन का परिवहन करता है, तो रक्त का कौन सा घटक ऑक्सीजन का परिवहन करता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। आरबीसी, आरबीसी में होते हैं हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीकृत ब्लड होता है उसको, ठीक है, तो उसको लेकर के हर एक कोशिका तक पहुंचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो क्या है वायवीय श्वसन क्या है, तो वायवीय श्वसन क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन ही क्या कहलाता है, वायवीय श्वसन कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number thirteen. Question number thirteen है कि डैश उत्तक रक्त वाहिका के व्यास को बदल देता है, कौन बदल देता है, तो मांसपेशियां, ठीक है, मांसपेशियां जो है उत्तक रक्त वाहिका के व्यास को बदल देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश रक्त का वह भाग जिसमें बानवे प्रतिशत जल होता है, शेष आठ प्रतिशत प्रोटीन होता है, खनिज, हार्मोन, एंजाइम और अन्य पदार्थ होते हैं। आंसर क्या हो जाएगा, प्लाज्मा में, ठीक है। प्लाज्मा रक्त का वह भाग है जिसमें नाइन्टी प्रतिशत जल होता है और शेष आठ प्रतिशत प्रोटीन, खनिज, हार्मोन, एंजाइम और अन्य पदार्थ होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को। मानव शरीर का पल्स दर की जांच क्यों की जाती है? आंसर क्या हो जाएगा? दिल की फंक्शनिंग को जांचने के लिए, ठीक है, दिल का फंक्शन को जांचने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर के किस अंग पर एंजियोप्लास्टी की जाती है? आंसर हो जाएगा हृदय पर, ठीक है, किस पर हो जाएगा? हृदय यानी कि हार्ट पर जो है एंजियोप्लास्टी की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हीमोग्लोबिन में निम्न में से कौन सा धातु मौजूद होता है? आंसर क्या हो जाएगा? लोहा मौजूद होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन को। देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन बोला जा रहा है, हीमोग्लोबिन डैश में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन जो है वो ब्लड में पाया जाता है यानी कि रक्त में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डैश हीमोग्लोबिन में भोजन प्रोटीन है। आंसर क्या हो जाएगा? हीमोग्लोबिन, ठीक है। ग्लोबिन जो है, ग्लोबिन वो हीमोग्लोबिन में मौजूद एक क्या है, एक तरह का प्रोटीन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कि मानव रक्त प्लेटलेट्स डैश छोड़ते हैं और जो रक्त के थक्के बनाने में मदद करते हैं, ठीक है। तो मानव प्लेटलेट्स जो है वह प्रोथ्रोम्बिन को छोड़ते हैं जो रक्त का थक्का बनाने में, ठीक है, यानी कि ब्लड का क्लोटिंग करने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रक्त में सफ़ेद रक्त कण क्या करता है? तो रक्त में सफ़ेद रक्त कण जो है शरीर के शरीर में संक्रमण से बचाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समान मानव का खून बहने का समय और जमने का समय क्रमशः कितना होता है? तो खून बहने का समय जो होगा वो दो से सात मिनट तक होगा, ठीक है, और रुकने का समय जो है यानी कि जमने का समय कितना होगा? सात से दस मिनट होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है एन टी पी सी दो हज़ार सोलह में पूछा गया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? आंसर क्या हो जाएगा? लाल रक्त कोशिकाओं में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा अशुद्ध रक्त संचार करता है? आंसर क्या हो जाएगा? पल्मोनरी धमनी, ठीक है। पल्मोनरी धमनी में अशुद्ध रक्त यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त जो है वो बहता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कोलेस्ट्रॉल का उल्लेख नहीं है? ठीक है, आंसर हो जाएगा रिसस फैक्टर, ठीक है। रिसस फैक्टर जो है वह कोलेस्ट्रॉल का उल्लेख उल्लेख नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है, आंतरिक गति निधान मानव शरीर के निम्नलिखित अंगों में से कहाँ स्थित होता है? आंसर क्या हो जाएगा? दिल में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी और ओ खून ग्रुप प्रणाली का आविष्कार किसने किया था? यानी कि A B A B O blood group का खोज किसने किया था? आंसर क्या हो जाएगा? कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट को देखते हैं। तो ट्वेंटी एट है यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर कि एक वयस्क मानव के शरीर में कितने लीटर खून होता है? आंसर क्या हो जाएगा? पाँच लीटर खून होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त रूप से बताता है? आंसर क्या हो जाएगा? इको कार्डियोग्राम, ठीक है, इकोकार्डियोग्राम जो है वह क्या करता है? तो हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त रूप से बताता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्त का पीएच मान कितना होता है? मानव रक्त का पीएच मान 7.4 होता है। अगला क्वेश्चन है, ए बी रक्त वर्ग वाला व्यक्ति क्या कर सकता है? तो ए बी रक्त वाला व्यक्ति जो है वो सबसे ब्लड जो है वो ले सकता है, यानी किसी भी वर्ग से, यानी ए बी, ए बी और ओ किसी भी ब्लड ग्रुप वाले से रक्त को ले सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है समान स्वास्थ्य के लिए, ठीक है, क्वेश्चन है कि समान स्वास्थ्य के लिए रक्त में पीएच की सीमा कितनी होनी चाहिए? आंसर हो जाएगा सेवन पॉइंट सेवन फाइव से लेकर के सेवन पॉइंट फोर फाइव तक, ठीक है, इतना होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि धमनियाँ रक्त का वहन करती है जो कि भरी होती है, तो धमनियाँ में क्या भरा होता है? आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीजन भरा होता है, ठीक है, धमनियाँ में क्या भरा होता है? ऑक्सीजन भरा होता है। अगला देखते हैं क्वेश्चन, तो प्लाज्मा जो रक्त का एक संघटक है, क्या है? तो प्लाज्मा जो रक्त का एक संघटक है उससे हम लोग क्या कहते हैं? वह एक तरह का द्रव है, ठीक है, प्लाज्मा क्या है? एक तरह का लिक्विड है, द्रव है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लाल रुधिर कणिकाओं के बारे में सही नहीं है? आंसर देखते हैं क्या हो जाएगा, इसका लंबाई 7.5 माइक्रोमीटर तक होता है, ठीक है, यही गलत है। आग, इसका जो काम है वो क्या क्या है उसको देख लेते हैं। देखिए क्या बोला गया है कि लाल रुधिर कण जो है वो क्या करते हैं? ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करते हैं, सही है। आकृति जो होता है इसका वृत्ताकार उभयावतल होता है, ठीक है, ये भी सही है। और हीमोग्लोबिन मौजूद होता है, ये भी सही है, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को। ये क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि निम्नलिखित में से कौन सा नस शरीर पूर्ववर्ती हिस्सों से रक्त एकत्रित करता है? आंसर जो होगा सुपीरियर वेना कावा, ठीक है, superior vena cava. Next question देखते हैं, वह विकल्प चुने जो परिसंचरण तंत्र के बारे में सही नहीं है। आंसर हो जाएगा यह शरीर के भार का लगभग सत्रह से अठारह प्रतिशत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह विकल्प चुने जो संवहनी तंत्र के संदर्भ में सही नहीं है। आंसर हो जाएगा रक्त कम दाब पर उसमें झटके और तेजी से बहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य के शरीर में उपस्थित निम्न में से किस कोशिका में केंद्रक नहीं होता है? आंसर जो हो जाएगा एरिथ्रोसाइट में नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर चालीस है, क्वेश्चन नंबर चालीस है कि वह विकल्प चुने जो संवहनी तंत्र के संदर्भ में सही नहीं है। आंसर होगा रक्त उच्च दाब पर झटके और तेज से तेजी से उसमें बहने लगता है, ये गलत है, ठीक है। बाकी यह शरीर का वजन का लगभग सात से आठ प्रतिशत होता है, ये सही है। रक्त को समानता जीवन धारा यानी कि रिवर ऑफ लाइफ, ठीक है, कहा जाता है, ये भी सही है। और मानव हृदय का आकार एक बंद मुट्ठी के जितना होता है, यह भी सही है, ठीक है। बाकी ऑप्शन नंबर जो भी था वही गलत था। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन को। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि वह विकल्प चुने जो परिसंचरण तंत्र के संदर्भ में सही नहीं है। आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी कि मानव रक्त, मानव लाल रुधिर कणिकाएं यानी आरबीसी का जीवन काल 15 से 20 दिन का होता है, यह गलत है। जबकि इसका जीवन काल कितना होता है? तो 120 दिन का होता है। जबकि वाइट ब्लड सेल का जो जीवन काल होता है वो दो से चार दिन का ही होता है, ठीक है। तो ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी टू का कि रक्त एक डैश ऊतक है। रक्त एक क्या है? तो संयोजी ऊतक है। अगला क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, मानव रक्त में सबसे बड़ी कोशिकाएं हैं। आंसर हो जाएगा श्वेत कोशिकाएं, ठीक है। मानव रक्त में सबसे बड़ी कोशिकाएं कौन सी है? तो श्वेत रक्त कोशिकाएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर को, तो क्या है कि डैश में तंतुबंध नहीं होते हैं। आंसर हो जाएगा रक्त। अगला क्वेश्चन है हीमोग्लोबिन में निम्न में से कौन सी धातु मौजूद होती है? तो हीमोग्लोबिन में लोहा मौजूद होता है यानी कि एफ ई होगा, ठीक है, आयरन। अगला क्वेश्चन देखते हैं question number forty six. Question number हमारा फोर्टी सिक्स है कि हृदय पेशी कोशिकाएं होती है। आंसर जो हो जाएगा बेलनाकार, शाखित और एक नाभिकीय यानी कि यूनिन्यूक्लिएट। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सी नालिका है जो दिल से निकलती है और शरीर के विभिन्न अंगों में रक्त संचरित करती है? आंसर हो जाएगा धमनी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हृदय चक्र क्या है? तो हृदय चक्र जो है क्या हो जाएगा? हृदय के संकुचन और शिथिलन का एक चक्र है, ठीक है। हृदय का संकुचन मतलब सिकुड़ना और हृदय का संकुचन और फिर फैलना क्या कह क्या कहेंगे उसको हम लोग? हृदय चक्र कहेंगे, यानी कि कार्डिक सर्कल, कार्डिक साइकिल कहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन को कि डैश को चार भागों में विभाजित किया गया है। आंसर जो हो जाएगा क्या? तो इसको हृदय, ठीक है, यानी हार्ट को, ठीक है, बायां आलिंद, दायां आलिंद, बायां निलय और दायां निलय, ठीक है, चार भाग में इसको डिवाइड करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं तो फेफड़ा में श्वसन गैसों का आदान प्रदान होता है। आंसर जो है कुपिका के द्वारा यानी कि एल्वोली के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टी वन, निम्नलिखित में से किसे मानव शरीर का सैनिक कहा जाता है? आंसर जो हो जाएगा डब्ल्यू बी सी को यानी कि व्हाइट ब्लड कार्पस्कल्स को शरीर का सैनिक कहा जाता है। फोर्टी टू है, फिफ्टी टू है, निलय का भित्ति आलिंद की भित्ति से होती है। आंसर जो हो जाएगा मोटी होती है, ठीक है, नीले की भित्ति जो है आलिंद की भित्ति से मोटी होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री। तो फिफ्टी थ्री है, देखिए फिफ्टी थ्री है कि निम्नलिखित में से कौन सा डब्ल्यू बी सी के बारे में सही नहीं है। आंसर जो है इसका आकार जो है अठारह से पच्चीस म्यूमीटर होता है, यही गलत है। बाकी यहाँ पे दिया गया है आकृति जो होती है वो अमीबीय या वृत्ताकार होती है, ये सही है। वे सैनिक के रूप में कार्य करते हैं जो रोगाणु को मारते हैं, ये भी सही है। और नाभिक जो होता है वो केंद्रित होता है, ये भी सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा संवहनी तंत्र के बारे में सही नहीं है? आंसर जो हो जाएगा इसका रक्त सफ़ेद या लाल संवहनी संयोजी ऊतक है, यही गलत है। बाकी इसमें सही क्या क्या है? तो एक वयस्क व्यक्ति में लगभग छः से आठ लीटर तक रक्त होता है। संवहनी तंत्र शरीर के वजन लग का लगभग सात से आठ प्रतिशत होता है और मानव शरीर आरबीसी का जीवन काल 115 से 120 दिन का होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55 कि हृदय मेम्ब्रेन यानी कि झिल्ली की दो परतों से ढका होता है, तो इन झिल्लियों को क्या कहते हैं? तो इन झिल्लियों को हम लोग पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 को। देखिए क्वेश्चन नंबर 56 है कि रक्त को धमनियों से शिराओं में जिन सूक्ष्म नालिकाओं के माध्यम से प्रवाहित किया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? आंसर जगह उन्हें हम लोग केशिकाएँ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुरकिंजे तंतु डैश में विशिष्ट है। तो पुरकिंजे तंतु जो है वह हृदय की स्नायु तंत्र में विशिष्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य की समान स्पंदन दर यानी कि पल्स रेट क्या है? आंसर जगह सत्तर से अस्सी बीट प्रति मिनट। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी नाइन, हमारी त्वचा के नीचे की मोटी सॉरी हमारी त्वचा के नीचे की छोटी रक्त वाहिकाओं को क्या कहा जाता है? आंसर जगह केशिका कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है, इनमें से कौन सा उपकरण रोग रोगियों की हृदय गति का नियंत्रण करता है? आंसर जगह पेसमेकर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है कि ईसीजी, ठीक है, ईसीजी से शरीर के किस अंग की जांच की जाती है? तो ईसीजी से फुल फॉर्म हो जाएगा इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राम। ठीक है, तो कार्डिक शब्द का संबंध किससे है? आंसर जाएगा इसका हृदय यानी कि हार्ट से। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी टू का, एक वयस्क मनुष्य के रक्त का निर्माण होता है। आंसर जो हो जाएगा इसका तो लाल अस्थि मज्जा के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाड़ी स्पंदन मात्रा मापा कौन सा है? आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ये नाड़ी स्पंदन मात्रा मापा जो है वो क्या मापता है? तो गति को मापता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नाड़ी गति द्वारा डॉक्टर क्या ज्ञात करता है? आंसर जो है हृदय की धड़कन ज्ञात करता है। सिक्सटी फाइव है, मनुष्य का पीएच मान यानी कि मनुष्य का रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो क्या हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े सात होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स। देखिए सिक्सटी सिक्स यहाँ पे है कि मुख्य रूप से कौन सी रक्त वाहिका हमारे शरीर के विभिन्न भागों में हृदय तक रक्त का वहन करती है? आंसर जो होगा शिराएँ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, वयस्क मनुष्य के प्रति मिनट हृदय धड़कन की दर का सामान्य पारस क्या है? आंसर जो होगा साठ से अस्सी। ठीक है, कितना हो जाएगा? साठ से अस्सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट को देखिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है हम लोग के सामने कि मानव शरीर के किस घटक के संदर्भ में ए बी ए बी और ओ पद प्रयुक्त किए जाते हैं? आंसर जो होगा रक्त के संबंध में। ठीक है, ये सब क्या है? तो रक्त के प्रकार हैं, ए बी और ए बी और ओ, ठीक है, चार ब्लड ग्रुप है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो देखिए अगला क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन यहाँ पे बोला जा रहा है कि यदि ए बी रुधिर वर्ग का व्यक्ति गंभीर रूप से दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है तथा उसे रक्तदान की आवश्यकता होती है तो निम्नलिखित में से उसे अपना रक्तदान कर सकता है। यानी ए बी जो है वह बोला जा रहा है कि ए बी को अगर दुर्घटनाग्रस्त हो जाएगा तो वह अपना रक्तदान किसको कर सकता है, ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा सभी को, ठीक है, यानी कि अपनी अगर उसका पत्नी का ब्लड ग्रुप ए है, पुत्र का ए बी है, मित्र का ओ है, पुत्री का बी है, ठीक है, तो वह जो है अपना रक्तदान सभी को कर सकता है, ठीक है। ए बी जो है अपना रक्तदान सभी कर सकता है क्योंकि ए बी जो है वो यूनिवर्सल रिसेप्टर है, ठीक है, मतलब वह सभी से अपना ब्लड ले सकता है। और ओ जो है वो क्या है, तो यूनिवर्सल डोनर है, वह सबको जो है ब्लड अपना दे सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी को, कि ए बी रक्त समूह का दाता इनमें से कौन सा रक्त समूह के प्राप्तकर्ता को रक्त दे सकता है, ठीक है, तो ए बी जो है वह किसे अपना ब्लड दे सकता है, तो ए बी जो है वो ए बी वाला को ही दे सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है। सेवेंटी वन बोला जा रहा है कि ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है। आंसर जो हो जाएगा ए और ओ ग्रुप को दिया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य गुर्दे का नहीं है। गुर्दे मतलब किडनी का नहीं है, ठीक है, तो किडनी जो है वह प्रतिजैविक यानी कि एंटीबायोटिक्स का स्राव करते हैं, यही गलत है। बाकी ये क्या क्या कर सकता है, तो रक्तचाप का नियमन कर सकता है, मूत्र को बाहर निकाल सकता है, शरीर के तरल की अम्लता का नियमन कर सकता है, ये सब सही है। बाकी ऑप्शन नंबर बी जो होगा इसका रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में रक्तचाप निम्नलिखित के द्वारा नियंत्रित होता है। आंसर जो हो जाएगा एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिजन एक पदार्थ है जो क्या करता है, तो प्रतिजन क्या है, तो वह एक तरह का बारे में, ठीक है, तो प्रतिजन क्या करता है, तो प्रतिरक्षा संवेग को प्रेरित करता है। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं सेवेंटी फाइव नंबर। तो देखिए सेवेंटी फाइव बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस स्थिति विलंबित रक्त स्कंदन की एक शर्त है। आंसर जो हो जाएगा इसका हीमोफीलिया, ठीक है। हीमोफीलिया में क्या होता है, रक्त स्कंदन जो होता है वो नहीं होता है, यानी ब्लड का क्लोटिंग नहीं होने लगता है, ठीक है। ये माना जाता है कि यह जो बीमारी है वो महारानी विक्टोरिया के वंश से ही फैली थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, रक्त अल्पता यानी कि खून की कमी एक दशा है जो संबंधित है। तो रक्त अल्पता में क्या होता है, तो निम्न हीमोग्लोबिन रहता है, हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए सेवेंटी सेवन है कि स्फिग्मोमैनोमीटर चिकित्सकीय उपकरण का उपयोग किसके परीक्षण के लिए किया जाता है। आंसर जो होगा रक्तचाप के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी शीत रक्त जानवर है? आंसर जो हो जाएगा इसका उपयुक्त सभी, ठीक है, छिपकली, मछली और मेंढक, ठीक है। अगर मौसम के अनुसार कोई भी जीव अपना शरीर का टेम्परेचर को बदल सकता है तो उनको हम लोग क्या बोलेंगे? कोल्ड ब्लडेड एनिमल बोलेंगे, ठीक है। लेकिन वैसे जीव जो अपना शरीर को बाहरी वातावरण के टेम्परेचर के अनुसार अपना शरीर के तापमान को चेंज नहीं कर सकते हैं, उनको हम लोग ब्लड कौन सा ब्लड वर्गीय बोलेंगे हम लोग, तो उनको हम लोग बोलेंगे हॉट ब्लडेड एनिमल बोलेंगे, ठीक है। तो मनुष्य जो है वो अपना शरीर का टेम्परेचर बाहर का टेम्परेचर के अनुसार से बदल नहीं सकता है, इसलिए मनुष्य जो है वो हमारा किसमें आ जाएगा, तो मनुष्य जो है वह हॉट ब्लडेड एनिमल में आ जाएगा, ठीक है, यानी गर्म रक्त वर्गीय जीव में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी नाइन को, तो खून का वह महत्वपूर्ण घटक जो स्पंदन में सहायता करता है, आंसर जो होगा प्लेटलेट्स हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि डैश में प्रतिरक्षी बनते हैं, आंसर जो होगा इसका लसिका, ठीक है, क्या हो जाएगा? लसिका। फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अब इसको ध्यान से देखते चलिए, ठीक है। अगर आपको एक बार में नहीं पता चल रहा है तो आप लोग जो है इसको एक बार और देख सकते हैं, ठीक है। वीडियो को फिर से देखिए और इसको जो है सारे क्वेश्चन को रिवाइज करते चलिए, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है बाद में फिर आसान लगने लगेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों को सही उत्तर चुनिए।
वन
देखिए इलेक्ट्रिक इंसेलो क्या दिया हुआ है, इलेक्ट्रिक इंसेफेलोग्राफ। इलेक्ट्रिक इंसेफेलोग्राफ जो है वो क्या करता है, तो जब भी इलेक्ट्रिक यानी कि ईईजी है, ठीक है, यहाँ पे ईईजी जो है वो मस्तिष्क से संबंधित है। आंसर इसका हो जाएगा ए का टू, यानी कि मस्तिष्क रोगों का निदानकारी यंत्र है। उसके बाद है इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राम, ठीक है, तो इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राम जो है वो क्या करता है, तो हृदय रोगों को निदानकारी यंत्र है, ठीक है, हृदय संबंधित है, कार्डिक सबका संबंध हृदय से है। उसके बाद देखते हैं तो देखिए स्टेथोस्कोप का यूज किस लिए किया जाता है, तो हृदय की धड़कन को सुनने के लिए। और लास्ट में क्या बच गया, स्फिग्मोमैनोमीटर। तो स्फिग्मोमैनोमीटर का यूज जो होता है, यूज जो होता है वो क्या होता है, रक्तचाप मापने के लिए होता है, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, यानी ए का टू, बी का वन, सी का फोर और डी का थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटी टू है, ट्रेडमिल टेस्ट कौन से चिकित्सक से संबंधित है? आंसर जो होगा हृदय से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आरएच कारक एक शब्द है जिसे हम डैश के संबंध में सुनते हैं, तो आरएच जो है तो वो क्या है, तो देखिए आरएच जो है वो रक्तदान से संबंधित है, ठीक है। आरएच का मतलब क्या होता है, रिसस जो देखिए बंदर जो था एक तो, ठीक है, रिसस बंदर, उसी का जो है कुछ प्रमाण जो है मनुष्य के ब्लड में पाया जाता है, तो वह आरएच फैक्टर कहलाता है, ठीक है। तो आरएच फैक्टर का संबंध किससे है, तो रक्त आधान से है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है एटी फोर, एटी फोर है मनुष्य का समान रक्तचाप होता है, तो एक सौ बीस बटा अस्सी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है, क्या होता है, आयरन मौजूद होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हीमोग्लोबिन में पाया जाता है, हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, आरबीसी में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है, आरबीसी में पाया जाता है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट्टी सेवन को, देखिए 87 क्या बोल रहा है, तो 87 है हम लोग के पास कि लाल, देखिए 87 है कि लाल रुधिर कणिका में बनती है, तो लाल रुधिर कणिका कहाँ पे बनती है? तो अस्थि मज्जा में बनती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लाल रक्त कणिकाओं यानी आरबीसी का आकार कैसा होता है? आंसर जो हो जाएगा आरबीसी का आकार जो है इनमें से कोई नहीं होगा, ठीक है। आरबीसी का आकार ना ही गोलाकार होता है, ठीक है, अनियमित अनियमिताकार होता है, उभया उभयतलकार होता है। तो यहाँ पे अगर बोला जाए कि आरबीसी का कणिकाओं का आकार जो होता है ना वो यहाँ पे होना चाहिए गोलाकार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन इसका डी दिया गया है, तो आप लोग देख लीजिएगा इनमें से कौन सा होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 89 को निम्नलिखित में से कौन सा मानव रक्त का घटक नहीं है? आंसर हो जाएगा डीएनए, ठीक है, ठीक है। डीएनए जो है गुणसूत्र ये सब में हम लोग पढ़ेंगे, अनुवांशिकता में पढ़े थे। बाकी प्लाज्मा प्लेटलेट्स और आरबीसी जो है वो मानव रक्त से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है कि 90 नंबर है कि मानव शरीर में रक्त का निर्माण का स्थान है। रक्त का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में होता है। 91 है वयस्क मानव में रुधिर की रचना किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन इसका सी हो जाएगा, लाल अस्थि मज्जा में की जाती है। मानव शरीर के भीतर खून निम्नलिखित उपस्थिति के कारण नहीं जमता है। आंसर जो हो जाएगा इसका हिपेरिन के कारण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्त को जमने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? आंसर हो जाएगा फाइब्रिनोजेन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 94 है हीमोग्लोबिन और क्या लिखा हुआ है 94 में कि हीमोग्लोबिन और क्रोमेटिन के निर्माण के लिए आवश्यक खनिज लवण है। आंसर जो है इसका लोहा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रुधिराणुओं के कितने प्रतिशत लाल रक्त कणिकाएं होती है? तो रुधिराणु का कितने प्रतिशत लाल रक्त कणिकाएं होती है? आंसर हो जाएगा नाइन्टी प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स है कि समान व्यक्ति का सौ के जी रक्त में कोलेस्ट्रॉल स्तर किसके बीच रहता है? आंसर जो हो जाएगा इसका सौ से डेढ़ सौ मिलीग्राम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हृदय यानी कि हार्ट का काम क्या है? आंसर जो होगा कि रुधिर का, रुधिर को शरीर में विभिन्न अंगों में पंप करना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 98 है, देखिए 98 है यहाँ पे कि मानव के हृदय में कितने बल्ब होते हैं? आंसर जो होगा इसका चार बल्ब होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खून में कौन सा अवयव नहीं होता है? तो खून में जो है क्या नहीं होता? आंसर जो होगा प्लेसेंटा नहीं होता है, ठीक है। बाकी आरबीसी डब्ल्यूबीसी प्लाज्मा होता है। ब्लड बैंक किसे कहते हैं? जहाँ पे रक्त बनेगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? ब्लड बैंक किसे कहते हैं? जहाँ पे रक्त जमा हो जाएगा। रक्त कहाँ पे जमा होगा? स्प्लीन में, ठीक है, यानी कि पलीहा बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं? पलीहा में, या फिर इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको? स्प्लीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पेस मेकर का संबंध है। पेस मेकर का संबंध किससे? हृदय से है। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में श्वेत रक्त कणिकाएं का आकार जो हो जाता है वो बड़ा हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 103 कि शरीर में निम्नलिखित में से किसकी अधिकता से हृदयघात होता है? आंसर जो हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि रक्त यूरिया। ठीक है, चलिए इस तरह जो है हम लोग इसमें 103 क्वेश्चन को पढ़ लिए हैं। ब्लड सर्कुलेशन हम लोग रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी कि श्वसन तंत्र के बारे में पढ़ेंगे।
में
तो फ्रेंड्स ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बगल का बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि हम लोग इस तरह जो है अगला जब वीडियो आएगा तो आपका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। ठीक है, और आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को आपने अगर पूरा देखा है तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, चलिए फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।